नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Aman Prayas GK Gs पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं सीजीएल 2023 में उनचालीस शिफ्टों में पूछे गए प्रमुख टॉपिक को देखेंगे, जिस टॉपिक से प्रश्न सभी शिफ्ट में आपके आए हैं। ठीक है, तो आज हम पांच प्रमुख टॉपिक को देखेंगे, जिसमें आपका पहला टॉपिक होगा संगीत वाद्य यंत्र और उससे संबंधित कलाकार। दूसरा जो टॉपिक होगा वो दोस्तों आपका होगा भारत के सशस्त्र नृत्य और उसकी विशेषताएं हैं। इसके अलावा तीसरा जो आपका टॉपिक होगा वो होगा भारत संविधान के भाग और अनुच्छेद और विषय के बारे में। इसके अलावा जो आपका चौथा जो टॉपिक होगा वो टॉपिक होगा दोस्तों आपका संगठन कहाँ पर आपका इसका स्थापना हुआ है, लाइक आर्य समाज, ब्रह्म समाज। और पांचवा जो टॉपिक होगा वो होगा बाबर के द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्धों का। ठीक है, तो आज हम लोग इस इन पांच टॉपिक को देखेंगे। तो इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा और जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग बिल्कुल शुरू से। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं SSC CGL की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चाक्षु प्रकाशन की ओर से है। इस बुक में आप SSC CGL tier 1 की संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं, जिसका एग्जाम ऑनलाइन होता है। इसमें सीजीएल भर्ती परीक्षा 2024 के लिए आपको 2500 प्लस एमसीक्यू व्याख्यात्मक हल सहित मिलेंगे। साथ में आपको यहाँ पर 25 प्रैक्टिस सेट मिलेगा। और आपको बता दें कि यहाँ पर आपको 7 सॉल्व पेपर भी मिलेंगे, जिसका एग्जाम 2023 में हुआ था। आप इस पुस्तक का कुछ अंश भी देख सकते हैं, जहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि जो भी प्रश्न आपको यहाँ पर दिया जाएगा उसका हल जो है जो कि व्याख्या सहित आपको किया रहेगा। ठीक है, तो ये जो पुस्तक है आपको 100% ग्रांटेड अकॉर्डिंग टू सिलेबस है जो कि मिलेगा। ये जो पुस्तक है हर हाल में अन्य पुस्तकों से बेस्ट है। और आपको बता दें फ्रेंड्स, साथ में इनका SSC CGL 2024 का सॉल्व पेपर भी आता है, जिसको लेकर आप अपनी तैयारी को मजबूत कर सकते हैं। इन सभी का जो बुक का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में दोस्तों आप इस बुक को चाक्षु बुक्स डॉट कॉम से, AMAZON से, फ्लिपकार्ट से, स्नैपडील से भी बाय कर सकते हैं। तो आप लोग जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। जो भी लोग SSC CGL भर्ती परीक्षा 2024 को देने वाले हैं और अपना जो नंबर है, अपना जो मेरिट है वो आपको मेरिट लिस्ट में लाने वाले हैं। ठीक है, चलिए वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं। सो सो फ्रेंड्स, आज का जो पहला टॉपिक है, पहला टॉपिक का जो प्रश्न है वो है कि निम्नलिखित में से कौन सा संगीतकार संगीत वाद्य यंत्र सितार पर अपनी महारत के लिए लोकप्रिय है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो दोस्तों आपका विलायत खां होगा। ठीक है, लेकिन इस प्रश्न के माध्यम से हम लोग सभी वाद्य यंत्र के प्रमुख कलाकारों के नाम को देखेंगे, जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न आते ही आते हैं, कंफर्म आते हैं, हर शिफ्ट में एक प्रश्न आते हैं, चाहे एग्जाम कोई भी हो। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं संतूर वाद्य यंत्र को। तो संतूर वाद्य यंत्र में हम लोग पंडित शिव कुमार शर्मा को याद करते हैं। इसके अलावा भजन सुपारी जी को याद करते हैं। इसके अलावा पंडित शिव कुमार शर्मा जी के बारे में ये भी याद रखना है कि इनका संबंध आपका जम्मू कश्मीर से है, क्योंकि एक बार ये भी सवाल बन चुका है।
बांसुरी से बात करते हैं तो बांसुरी से आपके हरिप्रसाद चौरसिया जी हैं। इसके अलावा पन्नालाल घोष को याद रखना है। इसके अलावा तबला से याद, तबला से बात करते हैं तो तबला से आपका जाकिर हुसैन को याद रखना है, अल्लाह रखा खां को याद रखना है, सबीर खां को याद रखना है। इसके अलावा पंडित किशोर महाराज को याद रखना है या और पंडित ज्ञान प्रकाश घोष को याद रखना है आपके तबला वादक से। सरोद वादक की बात करते हैं तो सरोद, सरोद वादक में अलाउद्दीन खान, इसके अलावा अली अकबर खान, इसके अलावा अमजद अली खान और आपके हैं बुद्ध देव दास गुप्ता। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं खान जो है अलाउद्दीन खान हो गए या अली अकबर खान हो गए या अल अमजद अली खान हो गए, तो एक खान से आपको याद रखना है सरोद से। सनाई की बात करते हैं तो सनाई से दोस्तों आपका बिस्मिल्लाह खां आपके संबंधित हैं। इसके अलावा कृष्ण राम चौधरी जी हैं और अली मोहम्मद हुसैन हैं। सितार से बात करते हैं तो सितार से आपके पंडित रविशंकर हैं। इसके अलावा शाहिद परवेज खां हैं, बुद्धदित्य मुखर्जी हैं, अनुष्का शंकर जी हैं और आपके विलायत खां हैं जो कि आपके प्रश्न का ही पार्ट था। वीणा से बात करते हैं तो वीणा से आपका जिया मोहिउद्दीन डागर है, अयारी श्याम सुंदरम है और दौर दौर स्वामी अयंगर हैं। रुद्र वीणा से बात करते हैं तो आपके असद अली खां बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मोहन वीणा से बात करते हैं तो पंडित विश्व मोहन भट्ट जो कि मोहन वीणा के आविष्कारक ही हैं, इसको भी याद रखना है। वायलिन की बात करते हैं तो Sushri Gopal Krishnan, Shrimati S M Rajam, N R Muralidharan, M Chandrasekharan, Viji Jog और आपको लाल गुड्डी जयरामन को याद रखना है जो कि आपका वायलिन से संबंधित है। इसके अलावा बात करते हैं घटम से, तो घटम आपका जो वाद्य यंत्र है उससे संबंधित कलाकार की बात करते हैं तो टी एच विनायक कराम हो जाएंगे। इसके अलावा ई एम सुब्रमण्यम होगा राइट आंसर। मृदंगम से बात करते हैं तो के बी प्रसाद को याद रखना है, एस वी राजा राव को याद रखना है और उमलियापुरम श्री रमन को याद रखना है। इसके अलावा मेडोल मेडोलिन से बात करते हैं तो मेडोलिन से आपका यू श्रीनिवास को याद रखना है। पखावस की बात करते हैं तो तोताराम शर्मा को याद रखना है। सुरबहार से आपको अन्नपूर्णा देवी को याद रखना है। गिटार से आपको ब्रज भूषण काबरा जी को याद रखना है। इसके अलावा आपके भारत में दो प्रकार के संगीत पाए जाते हैं, एक आपका कर्नाटक संगीत हो, हो गया, एक आपका हिंदुस्तानी संगीत हो गया। तो कर्नाटक संगीत से भी प्रमुख व्यक्ति हैं जैसे कि आपके राधा कृष्णन एस श्रीनिवास अय्यर हो गए, एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी हो गए, एम बाल मुरली कृष्णन है, डी के पट्टामल है। इसके अलावा रामानुजन अयंगर अरियाकुड्डी है और आपका एस पिनाका पानी है। ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। इसके अलावा हिंदुस्तानी संगीत की बात करते हैं तो हिंदुस्तानी संगीत से कुमार गंधर्व को याद रखना है, मल्लिकार्जुन मंसूर को याद रखना है, भीमा भीमा रायप्पा को याद रखना है, पंडित भीमसेन जोशी को याद रखना है, पंडित जसराज को याद रखना है, गंगूबाई हंगल को याद रखना है, किशोरी अमोनकर को याद रखना है। इसके अलावा आपको याद रखना है, वो याद रखना है बड़े गुलाम अली खां को, रहीम फहीमुद्दीन डागर को, छन्नूलाल मिश्रा को याद रखिएगा। इसके अलावा रमाकांत गुंडेचा को याद रखिएगा, उमाकांत गुंडेचा को याद रखिएगा, राजन और साजन मिश्रा को याद रखिएगा। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें जो ये आपके रमाकांत गुंडेचा है और उमाकांत गुंडेचा यानी कि गुंडेचा जो बंधु है, कल ही आपका जो सी एच एस एल का एग्जाम खत्म हुआ है उसमें सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया था कि गुंडेचा बंधु का संबंध किस घराना से है, तो इसका राइट आंसर आपका होता डागर घराना से है, ठीक है, तो इसको भी याद रखना है, डागर घराना से इनका संबंध है। अब हम लोग देख लेते हैं भारत रत्न प्राप्त का प्राप्तकर्ता संगीतकार के बारे में। तो जिसमें हम लोग देखते हैं सबसे पहले आपके एम एस सुब्बलक्ष्मी जी हैं, जिनको भारत रत्न जिनको उन्नीस सौ अंठानवे में भारत रत्न दिया गया और ये भारत रत्न से सम्मानित होने वाली ये पहली संगीतकार बनी थी, ठीक है, तो इसको याद रखना है, कर्नाटक संगीत से इनका संबंध है। दूसरा है पंडित रविशंकर, जिनको 1999 में ये पुरस्कार मिला और ये सितार वादक हैं, सितार से संबंधित हैं। तीसरा आपके बिस्मिल्लाह खां हैं, जिनको 2001 में ये पुरस्कार मिला, सनाई वादक हैं। और आपको बता दें कि 2001 में साथ साथ जो प्रसिद्ध गायिका हैं लता मंगेशकर, उनको भी इसी वर्ष भारत रत्न मिला है। अगला है पंडित भीमसेन जोशी, जिनका संबंध आपके किराना घराना से है। 2009 में इनको भारत रत्न मिला था और इनका संबंध हिंदुस्तानी शास्त्रीय शास्त्रीय संगीत से है। इसके अलावा आपको याद रखना है भूपेन हजारिका को, जिनको 2019 में ये पुरस्कार मिला और इनका संबंध असमिया गीतकार से है, संगीतकार है, असम के ये रहने वाले हैं, तो इसको भी याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया, वो पूछा गया आपका कि भारतनाट्यम दक्षिण भारत के धार्मिक विषयों और देश के आध्यात्मिक विचारों को व्यक्त करता है। तो इसका तो राइट आंसर आपका शैव धर्म होगा, ऑप्शन नंबर दो। लेकिन भारत के शास्त्रीय नृत्य की जब हम लोग बात करते हैं तो वर्तमान में संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा आठ नृत्यों को शास्त्रीय नृत्य का हेतु की दर्जा प्रदान किया गया है। उन सात उन आठ शास्त्रीय नृत्य को हम लोग विस्तार पूर्वक से देखने वाले हैं, जिसमें पहला ही नृत्य आता है भरतनाट्यम, जो कि आपका तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। इसे पहले सदीरट्टम या दशट्टम के नाम से भी जाना जाता था और भरतनाट्यम एक भरतनाट्यम का प्रदर्शन एक तिलाना के साथ समाप्त होता है, जिसका मूल संगीत के तराना में है। तो इसको याद रखना है। एक बार प्रश्न आपका बन चुका है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भरतनाट्यम नृत्य से संबंधित है। तिलाना ऑप्शन में दिया गया था, जो कि राइट आंसर था। बाकी इसका जो विषय है, आध्यात्मिक विचार है, वो आपका शिव धर्म को समर्पित है, शिव धर्म को व्यक्त करता है, इसको तो याद रखना है। इसके अलावा अगला है कथकली। कथकली की बात करते हैं तो इनका संबंध आपका केरल से है और ये ललित कला के पांच रूपों का एक संयोजन है, ठीक है। ये एक बार प्रश्न बन चुका है कि कथकली कितने रूपों का एक संयोजन है, जिसका राइट आंसर आपका पांच रूप था। उन पांच रूपों में एक आपका नाट्यम है जो कि भाव को दर्शाता है, एक आपका नृत्यम है जो कि नृत्य को, एक आपका नृत्यम है जो कि अधिनियमन को, एक आपका संगीतम है जो कि संगीत को, एक आपका वाद है जो कि यंत्र को दर्शाता है। इसके अलावा जो कथकली है रामायण और महाभारत के महाकाव्य पर आधारित है। कथकली शब्द दो मलयालम शब्दों से मिलकर बना है, एक आपका कथा, दूसरा कली। कथा का शब्द होता है अर्ध कहानी और कली का अर्थ होता है अर्थ प्रदर्शन, ठीक है, इसको याद रखना है। अगला जो है वह है आपका मोहिनीअट्टम। मोहिनीअट्टम की बात करते हैं तो इसका संबंध आपका केरल से है और मोहिनीअट्टम में आमतौर पर उपयोग किए जाने वाले संगीत वाद्ययंत्र में आपका मृदंगम आता है, मृदंगम या मधलम जो कि बैरल ड्रम कहते हैं इसको। एक आपका इदक्का आता है, ये बांसुरी वीणा और आपका झांझ जिसे कि कुंजी तलम भी कहा जाता है। इसके अलावा मनी मोहिनीअट्टम नाट्य शास्त्र की लस शैली पर आधारित है, एक बार प्रश्न बन चुका था कौन सी शैली पर है, तो लस शैली इसका राइट आंसर था। इसके अलावा मोहिनीअट्टम को इसका जो नाम है भगवान विष्णु के स्त्री रूपी मोहिनी शब्द से मिला है, जिसका अर्थ होता है मोहिनी का नृत्य, तो इसको भी याद रखना है। किससे संबंधित है, किस भगवान से, तो विष्णु भगवान से, ये भी प्रश्न बन चुका है। इसके अलावा ओडिसी की बात करते हैं तो इसका संबंध आपका उड़ीसा से है। इसकी विशेषता तरल शारीरिक गतिविधियां, जटिल फुटवर्क और अव्यंजक दोहरे चेहरे का भाव है। अगला है कुचिपुड़ी, जिसका संबंध आपका आंध्र प्रदेश से है। इसका जो नाम है कुचिपुड़ी में एक गांव है जो कि कृष्णा जिले में है, उसी के नाम पर यह पड़ा है। अगला है आपका मणिपुरी। मणिपुरी की बात करते हैं तो यह मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है और यह भगवान कृष्ण के जीवन और कार्यों को बताने के लिए किया जाता है। तो एक बार प्रश्न बना कि मणिपुरी नृत्य किस भगवान से संबंधित है, जिसका राइट आंसर कृष्ण था। इसके अलावा मणिपुरी नृत्य जिसे मणिपुरी रासलीला, मेतई जगोई रास, राज जगोई के रूप में भी जाना जाता है, तो इसको भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका कथक, जो कि उत्तर भारत मुख्य रूप से आपका यूपी का ये नृत्य है। और आपको बताएं तो कथक को तीन अलग अलग शैलियों में विभाजित किया गया है, जिन्हें घराना कहा जाता है। उनके उनका जो नाम है उनके स्थानों पर रखा गया है, जैसा कि जयपुर घराना हो गया, बनारस घराना हो गया, लखनऊ घराना हो गया, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे पंडित बिरजू महाराज, जिनका संबंध लखनऊ के कालकाविंद घराना से है, इसको भी याद रखना है। इसके अलावा वैदिक Sanskrit में शब्द कथा, जिसका अर्थ होता है कहानी, यहीं से कथक की उत्पत्ति हुई है, इसको भी याद रखना है। अगला जो है वो है आपका सतरिया। सतरिया नृत्य की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका असम का शास्त्रीय नृत्य है और इस एक जो सतरिया जो नृत्य है उसको संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा वर्ष 2000 में शास्त्रीय नृत्य का दर्जा प्रदान किया गया था, तो इसको भी याद रखना है। साथ में आपको बता दें कि ये तो संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा मान्यता प्राप्त आठ शास्त्रीय नृत्य है, लेकिन अगर आपसे पूछता है भारत के संस्कृति मंत्रालय के द्वारा मान्यता प्राप्त शास्त्रीय नृत्य की संख्या कितनी है, तो इसका राइट आंसर आपका नौ होगा। आठ तो आपका यही हो जाएगा। एक आपका छऊ जो है, जो कि आपका पूर्वोत्तर भारत या पूर्वी भारत का ये लोक नृत्य है और मुख्य रूप से आपके तीन राज्यों में होता है। एक आपका होता है पश्चिम बंगाल में, जिसे पुरुलिया छऊ के नाम से जानते हैं। एक आपका होता है मयूरभंज छऊ, जो कि आपका उड़ीसा में होता है। एक आपका होता है सरायकेला छऊ, जो कि दोस्तों आपका झारखंड में होता है। तो इन सभी को भी याद रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया वो पूछा गया कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है, तो इसका तो राइट आंसर आपका अनुच्छेद पाँच से ग्यारह होगा। लेकिन आपको बता दें कि हमारा जो भारतीय संविधान का जब रचना हुआ था तो इसमें आपका बाईस भाग हुआ करता था, जिसे अध्याय यानी कि चैप्टर के रूप में समझा जा सकता है। हर भाग में कुछ ना कुछ अनुच्छेद होते थे, जैसा कि आपका भाग वन भाग दो में नागरिकता से संबंधित था और अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में था। लेकिन समय समय पर होने वाले संशोधन के कारण आज भागों की संख्या दोस्तों पच्चीस हो गया है। हमारे संविधान में मूलतः तीन सौ पंचानवे अनु, अनुच्छेद थी और आठ अनुसूची था, और आपका जो कि क्रमशः आठ अनुसूची से बढ़कर आपका बारह अनुसूची हो गया है, भाग बाईस से बढ़कर बाईस हो गया है। लेकिन जो आपका आर्टिकल है आपका तीन सौ पंचानवे का तीन सौ पंचानवे ही है, तीन सौ छियानवे नहीं हुआ है। हालांकि तीन सौ पंचानवे में तीन सौ पचानवे तीन सौ पंचानवे में अलग अलग, जैसे कि भाग चार में भाग चार ए जुड़ा, इस प्रकार करके चार सौ अड़तालीस अनुच्छेद आपके संविधान में है, ठीक है। तो उन सभी भागों को, विषय को, अनुच्छेदों को हम लोग देखें तो भाग वन में हम लोग पाते हैं भाग वन में आपका संबंधित है संघ और उसके क्षेत्र से, जो कि अनुच्छेद एक से चार तक में है। भाग दो की बात करते हैं तो आपका नागरिकता से संबंधित है, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में। भाग तीन की बात करते हैं तो आपका फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार से संबंधित है, अनुच्छेद बारह से लेकर पंद्रह तक में। भाग चार की बात करते हैं तो ये आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्व से यानी कि डीपीएसपी से संबंधित है। और बात करते हैं अनुच्छेद का तो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन है। भाग चार ए की बात करते हैं तो ये आपका मौलिक कर्तव्य से संबंधित है, अनुच्छेद इक्यावन ए में से संबंधित है। मौलिक कर्तव्य अपने आप में एक अलग टॉपिक है, तो उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे जब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लाएंगे। अगला है भाग पाँच जो कि आपका संघ से संबंधित है, अनुच्छेद बावन से एक सौ बावन तक में है। भाग सिक्स की बात करते हैं तो ये आपका राज्य से संबंधित है, अनुच्छेद की बात करते हैं तो एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक में है। भाग सात जो है आपका सातवां संशोधन हुआ था उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा, इसको निरस्त कर दिया गया था जो कि अनुच्छेद दो सौ अड़तीस से संबंधित था। भाग आठ की बात करते हैं तो जो भाग आठ है वो आपका संघ राज्य क्षेत्र यानी कि यूनियन टेरिटरी यानी कि यूटी से संबंधित है, अनुच्छेद दो सौ उनचालीस से लेकर बयालीस तक का अनुच्छेद इसमें आता है। भाग नौ की बात करते हैं तो यह पंचायत से संबंधित है, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ तैंतालीस ओ तक आता है। भाग नौ ए की बात करते हैं तो ये आपका नगर पालिकाएं से संबंधित है, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस से लेकर अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड जी तक आता है। भाग नौ बी की बात करते हैं तो ये आपका सहकारी समिति से संबंधित है, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड एच से लेकर आपका अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड थ्री तक आता है। इसके अलावा भाग दस की बात करते हैं तो ये आपका अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र से संबंधित है, अनुच्छेद दो सौ चौवालीस से ले दो सौ चौवालीस से दो सौ चौवालीस ए तक आता है। भाग ग्यारह की बात करते हैं तो संघ और राज्य के बीच संबंध से संबंधित है, अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से दो सौ तिरसठ तक। भाग बारह की बात करते हैं तो वित्त, संपत्ति, समुदाय और वाद से संबंधित है, अनुच्छेद दो सौ चौंसठ से तीन सौ के ए तक संबंधित है। भाग तेरह की जब हम लोग बात करते हैं तो भाग तेरह भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम से संबंधित है। अनुच्छेद की बात करते हैं तो तीन सौ एक से लेकर तीन सौ सात तक अनुच्छेद इसमें आता है। भाग चौदह है जो कि आपका संघ और राज्यों के अधीन सेवाओं से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ आठ से लेकर तीन सौ तेईस तक अनुच्छेद इसमें आता है। भाग चौदह ए की बात करते हैं तो अधिकरण यानी कि ट्रिब्यूनल से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए से लेकर अनुच्छेद तीन सौ तेईस बी तक संबंधित है। भाग पंद्रह जो कि इंपॉर्टेंट है निर्वाचन से संबंधित है, अनुच्छेद आपका तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस ए तक आता है। भाग सोलह जो कि कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ तीस से लेकर तीन सौ बयालीस तक का अनुच्छेद आता है। भाग सत्रह आपका राज्य भाषा से संबंधित है, अनुच्छेद की बात करते हैं तो अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक का अनुच्छेद इसमें आपका आता है। भाग अठारह की बात करते हैं तो ये आपका आपात उपबंध से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ तक का अनुच्छेद इसमें आता है। भाग नौ आपका विविध से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ इकसठ से लेकर तीन सौ सड़सठ तक। भाग बीस की बात करते हैं तो ये आपका संविधान के संशोधन से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत आपका संविधान संशोधन होता है। भाग इक्कीस आपका अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से लेकर तीन सौ बिरानवे तक का अनुच्छेद इसमें आता है। और भाग बाईस की बात करते हैं तो संक्षिप्त नाम प्रारंभ Hindi में प्राधिकृत पाठ और निरसन से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ तिरानवे से लेकर तीन सौ पंचानवे तक का अनुच्छेद इसमें आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि निम्नलिखित में से किसकी स्थापना 1875 में बॉम्बे में किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो तो आपका होगा आर्य समाज। आर्य समाज का स्थापना 1875 में बॉम्बे में होता है, लेकिन हम लोग यहाँ पर सारे समाज को देखेंगे जिसका स्थापना किसने किया, कब हुआ और उसका उद्देश्य क्या था। जिसमें पहला आता है आपका आर्य समाज, जिसका स्थापना 1875 में बम्बई में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा होता है। इसका उद्देश्य की बात करेंगे तो वेदों को सत्य के एकमात्र स्रोत के रूप में प्रचारित करना और सभी प्रकार की मूर्ति पूजा, जाति व्यवस्था और अंधविश्वासों को अस्वीकार करना था। इसके अलावा अगला है सत्य शोधक समाज, जिसकी स्थापना 1873 में महाराष्ट्र में होता है। इसकी स्थापना ज्योतिराव फुले के द्वारा होता है। इसका उद्देश्य की बात करते हैं तो जातिगत भेदभाव के खिलाफ लड़ना, निचली जातियों को शिक्षा प्रदान करना था। इसके अलावा अगला है आपका अलीगढ़ आंदोलन, जो कि 1875 में इसका स्थापना होता है। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में सर सैयद अहमद खां के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। इसका उद्देश्य की बात करते हैं तो मुसलमानों के बीच आधुनिक शिक्षा को बढ़ावा देना, शिक्षित मुसलमानों का एक वर्ग तैयार करना था जो ब्रिटिश सरकार के साथ काम कर सके। अगला है आपका ब्रह्म समाज, जिसका स्थापना 1828 में कोलकाता में होता है। राजा राम मोहन राय जी के द्वारा इसका स्थापना किया जाता है। इसका उद्देश्य एकेश्वरवाद को बढ़ावा देना और मूर्ति पूजा, जाति व्यवस्था और अंध अन्य अंधविश्वासों को अस्वीकार करना था। यहाँ पर ही यहाँ पर एक और समाज याद रखिएगा, आत्मीय सभा, जिसकी स्थापना आपका राजा राम मोहन राय जी के द्वारा ही होता है। यह आपका 1814 1815 ईस्वी में होता है, तो इसको भी याद रखना है, जो कि आगे चलकर ब्रह्म समाज के नाम से जाना जाता है। एक प्रश्न आपका और बना कि ब्रह्म समाज के पहले का नाम क्या था, तो ब्रह्म समाज के पहले का नाम था आपका ब्रह्मोत्सभा, ब्रह्मोत्सभा था, तो इसको भी याद रखना, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में बन चुका है, ठीक है। अगला है आपका रामकृष्ण मिशन, जिसका स्थापना अठारह सौ संतानवे में कोलकाता में होता है स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा। इस मिशन की स्थापना के केंद्र में वेदांत दर्शन का प्रसार प्रसार है। रामकृष्ण मिशन दूसरे की सेवा, परोपकार को कर्मयोग मानता है, जो कि हिंदू धर्म एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है, ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया वो पूछा गया कि 1528 में चंदेरी के युद्ध में निम्नलिखित में से किसकी हार हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो दोस्तों आपका क्या होगा, 1528 में चंदेरी का जो युद्ध हुआ था उसमें किसका हार हुआ था, तो मेदिनी राय का हुआ था, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर होगा। लेकिन बाबर के द्वारा लड़े गए युद्धों को हम लोग याद करें जो कि प्रमुख युद्ध हैं, ठीक है, उसको याद करने का एक छोटा सा ट्रिक है, उसको याद रख लीजिए आप लोग, पान खा घर चल, ठीक है, पान खा चल घर है, घर चल नहीं है, ठीक है, इसको याद रखना है, पान खा चल घर। पान से दोस्तों आपको याद रखना है पानीपत का प्रथम युद्ध, जैसा कि आपको मालूम होगा पानीपत का प्रथम युद्ध आपका बाबर 1526 में इब्राहिम लोदी, जो कि लोदी वंश का अंतिम शासक, साथ में दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक होता है, जिसके द्वारा जिसके विरुद्ध ये बाबर लड़ता है और जीत जाता है। और आपको बता दें कि इसी युद्ध के बाद बाबर है जो कि भारत में मुगल समाज का स्थापना करता है। इस हार का कारण की बात करते हैं तो सेना संगठन का अभाव था, इस कारण इब्राहिम लोदी हारता है। इसके बाद आपका पंद्रह सौ सत्ताईस में खास से आपको याद रखना है खानवा का युद्ध, जो कि सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को लड़ता है। किसके विरुद्ध लड़ता है? तो राणा सांगा के विरुद्ध लड़ता है। जीतता कौन है? तो आपका बाबर जीतता है। और तोमरों ने आपका राणा सांगा का साथ छोड़ दिया था, वही आपका हार का कारण बनता है। इसके अलावा चल से याद रखना है चंदेरी का युद्ध, जो कि आपका इक्कीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस को होता है। और किसके विरुद्ध होता है? तो राजपूत का नेतृत्व कर रहा था मेदिनी राय, उसके विरुद्ध लड़ता है। बाबर जीत जाता है। बाबर की सेना का रात भर में पहाड़ी को काट डालना इस हार का कारण बनता है। इसके अलावा घर से आपको याद रखना है घाघरा का युद्ध। घाघरा के युद्ध की बात करते हैं तो ये आपका छः मई पंद्रह सौ उनतीस को बंगाल का शासक नुसरत शाह नेतृत्व कर रहा था महमूद लोदी के विरुद्ध होता है और बाबर इसमें भी जीत जाता है, यानी कि बाबर जितना भी युद्ध लड़ा वो सब में आपका जीतते गया। ठीक है, बाबर की बात करते हैं तो ये आपका बाबर का फोटो है, जिसे आप लोग देखकर बाबर को पहचान सकते हैं, जो लोग उस समय जन्म नहीं लिए थे। बाकी बाबर की बात करते हैं तो इनका इसका पूरा नाम था ज़हीर उद्दीन मोहम्मद बाबर। चौदह फरवरी सत्रह सौ चौदह सौ तिरासी को आपका जन्म होता है। छब्बीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस को मरता है। बाबर के नाम से प्रसिद्ध होता है। मुगल वंश का संस्थापक था, जिसका मूल उद्देश्य एशिया, जिसका मूल मध्य एशिया था। इसके अलावा मुबैयान नाग पदशैली का जन्मदाता बाबर को माना जाता है, तो इसको भी याद रखना है। तो दोस्तों आज के जो वीडियो है हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा और आप लोग देखना भी पसंद नहीं कीजिएगा। और यहाँ बगल में शादी भी हो रहा है तो गाना वाना भी बज रहा है। तो हम लोग जो अगला जो टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग पहले बता दें कि इस वीडियो पर कम से कम तो आपको दो सौ लाइक करना है। दो सौ लाइक जब आप कीजिएगा तब हम ये पीडीएफ है जो कि आपको टेलीग्राम पर देंगे, नहीं तो जो नहीं तो ये जो पीडीएफ है वो दोस्तों आपका पेड है। ठीक है, पेड है। तो अगर आप लोग लाइक नहीं करते हैं दो सौ लाइक तो आप लोग पेड लेना ही पसंद कीजिएगा। अगर लाइक कर देते हैं तो ठीक है, दो सौ लाइक जब हो जाएगा, आज हो जाएगा तो आज भेजेंगे, कल होगा तो कल भेजेंगे, जितना दिन में होगा उतना दिन के बाद है जो कि भेजेंगे। ठीक है, तो जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अच्छा लगे तो कमेंट भी कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे भारत।